वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें। धन्यवाद।
हेलो R.I.M.C Batch, कैसे हैं आप लोग? पुराना वीडियो सारा देख लिया ना आप लोग? तो प्रोनाउंस में हम लोग कहाँ तक पढ़ लिए थे? प्रोनाउंस में हम लोग शायद डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन तक पढ़ चुके थे। ये आप लोगों का नेक्स्ट टॉपिक से रिलेटेड वीडियो है, जिसमें हम लोग समझेंगे रेसिप्रोकल प्रोनाउंस के बारे में। ठीक है, आ, तो इसको देखिए और समझिए इस चीज़ को। मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द इस चीज़ को ख़त्म करूँ, चूँकि थोड़ा डिटेल्ड है इसलिए मैं कुछ भी छोड़ नहीं रहा हूँ, हर एक चीज़ को लेते हुए चल रहा हूँ और यही उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग इन सब चीज़ों को सुन रहे होंगे, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है ये सब काम करने में। और आप लोग सुनिए, इसका नोट्स बनाइए, क्योंकि जब भी School खुलेगा तो मैं आप सभी का नोट्स चेक करूँगा। ठीक है, तो हम लोग कोई कमी नहीं कर रहे हैं अपने तरफ से, तो आप लोग भी कोई कमी ना करें अपनी तरफ से। चलिए तो शुरू करते हैं। ये हमारा रेसिप्रोकल प्रोनाउन से संबंधित वीडियो है। अब रेसिप्रोकल प्रोनाउंस क्या होता है इसको समझना है। तो रेसिप्रोकल प्रोनाउन जो है उसमें यहाँ देख सकते हो लिखा है कि ईच अदर और वन अनदर को रेसिप्रोकल प्रोनाउंस कहा जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये पारस्परिक संबंध, जिसको हम रेसिप्रोकल रिलेशनशिप कहते हैं, ये बताने का काम करते हैं। ठीक है, हालांकि इन दोनों के प्रयोग, मतलब कि ईच अदर और वन अनदर के प्रयोग में बहुत सारे ग्रामेरियंस के बीच में अपने अपने मत हैं और उनके मतों में भेद भी है, काफ़ी सारे मतभेद हैं, लेकिन हम उन, उन मतभेदों को नहीं समझेंगे, उस मतभेद का जो निचोड़ है उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो पहला मत ये है जो वैलिड है, वो ये <clears throat> कि each other is used when two persons or things are concerned. Each other का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? जब दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में रेसिप्रोकल रिलेशनशिप होता है। ये सपोज करो कि दो व्यक्ति है या दो पर्सन है, तो इन दोनों के बीच में जब ये पारस्परिक संबंध की बात करेंगे तब हम ईच अदर का प्रयोग करेंगे। ठीक है, वन अनदर का प्रयोग उस केस में नहीं करेंगे, अवॉइड करते हैं। हालांकि कुछ ग्रामेरियंस ऐसा कहते हैं कि वन अनदर का प्रयोग भी आप दो या दो से अधिक के लिए कर सकते हैं, लेकिन हम उस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे, हम सिर्फ ईच अदर को दो से रिलेट करेंगे। ओके, नेक्स्ट जो बात है, जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पर, the two men struck each other.
स्ट्रक ईच अदर का मतलब कि ईच मैन मतलब कि दोनों ने, ये पहला आदमी ये दूसरा नहीं, ये इसने मारा इसने इसको मारा, ठीक है। स्ट्रक द अदर मैन, दोनों ने एक दूसरे को मारा। और दूसरा जो कॉन्सेप्ट है वन अनदर को लेकर के, वो ये कहता है कि it is use when more than two person और थिंग्स आर कंसर्न्ड, ठीक है। जब दो या दो, दो से अधिक लोगों का आपस में संबंध, पारस्परिक संबंध की बात कर रहे होते हैं तो हम वन अनदर का प्रयोग करते हैं। तो they all loved one another, यहाँ पर ऑल का प्रयोग किया गया है, all in the sense more than two, ठीक है, कि सभी एक दूसरे से प्यार करते थे, राइट। यही दो बेसिक कॉन्सेप्ट है ईच अदर और वन अनदर को लेकर के। इसके अलावा कई लोग ऐसा मानते हैं कि वन अनदर का प्रयोग या ईच अदर का प्रयोग दोनों को एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन हम लोग ऐसा काम नहीं करेंगे, क्योंकि अंतोगत्वा ये निकल के सामने आता है सारे ग्रामर्स के मतभेदों को देखते हुए कि ईच अदर का प्रयोग जो है वो दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं के लिए होगा, जबकि वन अनदर का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों या पर्सन्स के लिए होगा। और ये नेसफील्ड का हम लोग फॉलो करेंगे। नेसफील्ड एक ग्रामेरियन है और इन्हीं के अनुसार ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों या वस्तु के लिए होता है, वन अनदर का दो से अधिक व्यक्तियों के लिए वस्तु के लिए होता है, ठीक है। अब इसके अलावा जो हमको समझना है वो ये समझना है कि ईच अदर तथा वन अनदर का प्रयोग किसी वर्ब या प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में होता है, किंतु वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में इनका प्रयोग हम नहीं करते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इससे रिलेटेड कि ईच अदर या वन अनदर का प्रयोग हम कभी भी किसी वर्ब के या फिर प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में करेंगे, लेकिन किसी वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में नहीं करेंगे। जैसे उदाहरण देखो, you and I help each other, ठीक, all of them hate one another, both of them mocked at each other, they all agreed with one another. अब देखो यहाँ पर क्या है, कैसे समझोगे कि ऑब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ पर यू एंड आई है और ये इसका वर्ब हेल्प है। हेल्प के बाद ईच अदर का प्रयोग हो रहा है, मतलब ईच अदर हेल्प का ऑब्जेक्ट हो गया। ऑल ऑफ देम है और ये हेट है, हेट वर्ब है, वन अनदर फिर इसके बाद आया है, ये इसका ऑब्जेक्ट हो गया। यहाँ पर मॉक्ड है, मॉक्ड के बाद एट है, ये प्रीपोजिशन है एट, और एट के बाद ईच अदर का प्रयोग किए हैं तो ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया।
एग्रीड विथ है, विथ के बाद वन अनदर है। ये वन अनदर जो है विथ का, विथ क्या है, एक प्रीपोजिशन है, और इस प्रीपोजिशन का ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो इस तरह से इसका प्रयोग हम आराम से कर सकते हैं। हमेशा ऑब्जेक्ट के रूप में करेंगे, या तो वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में या फिर प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में। ओके, अब देखो कि अगर सब्जेक्ट के रूप में करते हैं तो फिर क्या होता है। तो सब्जेक्ट के रूप में करने का यहाँ एग्जाम्पल दिया हुआ है, each other were ready to come here. तो इसके बाद अब एक वर्ब आ रहा है, मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया एक सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट का पहचान तो ऑलरेडी हम बता ही चुके हैं। ये बेसिक स्ट्रक्चर है इसको पहचानने का कि वर्ब के पहले आएगा सब्जेक्ट और वर्ब के बाद आएगा ऑब्जेक्ट। वर्ब के बाद अगर प्रयुक्त हुआ हुआ है कोई चीज़, मतलब वो उसका ऑब्जेक्ट के रूप में अधिकांश तौर पर, और वर्ब के पहले अगर कोई चीज़ इस्तेमाल होता है एज अ नाउन और एज अ तो उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे। बड़ा सिंपल सा बात है ये, पहले कई बार समझा चुके हैं, उम्मीद है कि इतना बात तो कम से कम इंग्लिश में समझ में आ ही गया होगा ये बेसिक चीज़। फिर one another were willing to do it, इसके बाद फिर वर्ब आ रहा है, मतलब ये क्या हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया। तो इसका प्रयोग, ये दोनों ही वाक्य क्या होंगे, ग्रामेटिकली रॉन्ग होंगे। तो ये दो कॉन्सेप्ट है रेसिप्रोकल प्रोनाउन से संबंधित। पहला कॉन्सेप्ट ये कि ईच अदर का प्रयोग हम दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए करते हैं, उनके बीच पारस्परिक संबंध बताने के लिए, जबकि वन अदर का प्रयोग हम दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए करते हैं, उनके बीच पारस्परिक संबंध बताने के लिए। ओके, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या कहता है? दूसरा कॉन्सेप्ट कहता है कि ईच अदर या वन अनदर का प्रयोग किसी वर्ब या प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में होता है, लेकिन इनका प्रयोग हम सब्जेक्ट के रूप में नहीं करते हैं। ओके, ये वीडियो रेसिप्रोकल प्रोनाउन से संबंधित इतना ही है। इसके बाद हम फिर अगले टॉपिक पे मूव कर रहे हैं, मूव करेंगे, नेक्स्ट वीडियो बनाकर भेजेंगे इसका, और वो होगा हमारा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का। ठीक है, फिलहाल आप ये वीडियो देखिए, समझिए, और तुरंत ही मैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का वीडियो बना के भेज रहा हूँ। Thank you.